दे लाइव टीवी सच सबसे आगे और इसके लिए उन्होंने खुद अपनी ट्वीटर की डीपी बदल ली है ऐसे में अब देश के तमाम नागरिकों से या पीले तो वो अपने घर में भी तिरंगा पहरा है और सोसल मीडिया पर डीपी भी बदल ले अगर प्रधानमंत्री ने बदली है तो निश्ची तोपर भारते जनतापाटी और उन्हें चाहने वाले समझने वाले और देश के हर नागरिक ये काम करेंगे डीपी भी बदल लेंगे चुकि पीम ने बदल रखी है ऐसे में यही एक मुश्किल आ गई है और या परिक्षा लेने जैसी है दरसल जब से ट्विटर एक्स हुआ है और ट्विटर ने ब्लू टिक के लिए पैसे लेने शुरू किये है तो उस वक्त एक शर्त भी डाल दिया गया इस शर्त में कहा गया कि अगर आपने डीपी बदली तो आपका ब्लू टिक सब्सक्रिप्शन हट जाएगा फिर आगे आपको मसले आने लगेंगे इस परिस्थिति में भक्त क्या करेंगे अलाकि संबित पात्रा ने ट्विटर पर अपनी तस्विर बदली हैं उन्हें तिरंगा लगाया है देश की आन, बान, शान, सब से उपर अब इसके एवज में उनका ब्लू टिक फिलाल तो गायब हो ही गया है तो प्रधान मंत्री मोधी की अपील पर जितने भी ब्लू टिक वाले अगर तिरंगा लगाते हैं जो कि उन्हें लगाना चाहिए एकदम से लगाना चाहिए लेकिन ऐसी परिस्थिति में उन्हें कुछ मुक्सान होगा तो प्रधान मंत्री मोधी एक तरीके से अगरी परिक्षा ले रहे हैं और इसमें देखना यह होगा कि भगत कुर्बानी देते हैं कि नहीं देश हित में तो कुर्बानी देनी ही चाहिए अब ज़रा देखिए निगार परविन ने टूइट किया है इस संबंध में आज फिर प्रधान मंत्री मोधी ने बेचारे भग्वों को बड़ी मुश्किल में फसा दिया है एक तरफ डीपी बदलने को बोल दिया दूसरे तरफ उनके पेट पर लात मार दी अब करें तो करें क्या बीपी बदलेंगे तो ब्लू टिक चला जाएगा तो एक्स पैसे रोक लेगा अब देखिए कितने चौकिदार अपना ब्लू टिक हटा कर साहिब की बात मानते हैं अब प्रधान मंत्री बोले हैं तो बात तो माननी होगी क्योंकि हमारे देश के जो प्रतरियतों करता हैं उनकी बातों को तो लोग फॉलो करते हैं कई दफे लोग ठाली भी बजा चुके हैं बात तो इस बक्त देश रहित की है और तिरंगा लगाने की है तो तिरंगा हर कोई अपने सर मात्रे पर लेकर चलेगा जहां तो तैथ है ऐसे में ट्विटर पर ब्लू टिक के कुर्बानी देने वाले भक्तों के तादाद कितनी होगी इस के लिए आकरे भी जुटाने होगी मोहमद जुबैर ने एक ट्विट किया है इसी संबंद में जराब अपने स्क्रीन पर देखिए यहां मोहमद जुबैर कहते हैं कि इंटरेस्टिंग तो सी हाव मेनी वेरिफाइड देश बख्ष चेंग देडीपी जएज रिक्वेस्टेड बाइ मोधी जी मोधी जी का एक ट्विट भी नो ने शेर किया है इसमें कहा गया प्रणमंत्री मोधी ने ही कह दिया हर घर तिरंगा मोध्मेंट के ही करम में चलिए हम सब अपने अपनी डीपी भी बदलें और डीपी को तिरंगा से बाठ दे और इसके बाद हमारे देश और हमारे बीच जो बॉंडिंग है वो और भी मजबूती से और भी गहराई से महसूस कर पाएंगे प्रणमंत्री मोधी के इस अपील का असर होगा कई लोग बदलेंगे लेकिन क्या वो भग बदलेंगे जो ब्लू टिक बड़े महनत से पैसे खर्च करके हासिल कर रहे है क्या वो देश हित को सर्वोपड़ी मानेंगे या नहीं क्या वो तिरंगे को सर माथे पर लगाएंगे या नहीं यह बहुत बड़ा सवाल है हलाकि प्रणमंत्री मोधी के कहने के कई घंटे के बाद भी जो हमने देखा कि उन्होंने नो बज कर 47 मिनट पर टूइट किया उसके बाद फिर हमने जब कुछ बड़े-बड़े निताओं के टूइटर अकाउंट्स देखे तो उस वक्त तक उन्हों ने भी अपनी तस्वीर नहीं बदली थी जिसमें कई नाम है अब यही तो सबसे बड़ा सवाल है कि आपने भक्तों से कहा कि भक्तों देश भक्त बनने की बारी है लेकिन भक्त क्या देश भक्त बनेंगे या टूइटर भक्त बनें रहेंगे यही उनकी सबसे बड़ी अग्री परिक्षा हो जाएगी चलिए कुछ tutor handles हम आपको दिखाते हैं जिसमें संबित पात्रा ने बदल लिया तो इनका blue tick गायब हो रखा है इसके बाद आईए आप logs by speaker grey account है यहां एक और ध्यान देने बल्ली बातिया है जो भी government officials हैं जिनके accounts पर grey tick है उनके ID पर कोई फरक नहीं परेगा DP बदलने से क्योंकि वो government से verified है tutor भी इन्हें बहुत ही सहेज कर रखता है तो लोग सबाई speaker ने नहीं बदला है अमित शाह ग्रेटिक बाले हैं इन्हें किस बात का डर है इन्होंने भी नहीं बदला है इसके अलाबा जगत प्रकास नड़ा भारते जंता पाटी के ये राष्ट्रिया ध्यक्ष है इन्होंने भी अभी तक DP नहीं चेंज करी है शांडिल्या गिरिराज सिंग यानि बरबोले नेता इन्होंने भी अपनी तस्मीर नहीं बदली है ये तो अभी तक 75 ही मना रहे है लेकिन देखिए कि इस बक्त प्रधानमंत्री मोधी की अपील का असर तो होना चाहिए इन लोगों को तो सबसे पहले कर लेना चाहिए भाई ये लोग कहाँ पीशे छुट गए इनके कहा हैं सोसल मीडिया हैंडलर्स ज़ना पुसल मीडिया ऐकाउन जंगल तो कर दे आफ़त में ये लोग तो निश्चित ओपर पड़ जाते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि ब्लू टिक कैसे हड़ जाएगा इसको लेकर 2022 में ही जब टुटर अपने आपने बदलाव कर रहा था और ब्लू टिक के दरभाजी हर किसी के लिए खोल रहा था तो उस बक्त ही यह कह दिया गया था टुट एडिट हो सकेगा डीपी बदलने पर भी ब्लू टिक होगा गाया टुटर ब्लू में आज से चाप बदलेगा जब यह बदलाव लागू हुआ था आज तक की खबर है हमने आपको दिखाया है इसमें लिखा भी गया है टुटर यूजर्स अपनी प्रोफाइल पर फोटो या नाम बदलते हैं तो उनका ब्लू टिक हटा दिया जाएगा हाला कि फिर से वेरिफिकेशन रिक्वेस्ट डालने पड़ेंगे हाला कि फिर से वेरिफिकेशन के बाद फिर से ब्लू टिक दिया जाएगा यूजर्स को अपने ट्विट्स के कंटेंट को एडिट करने का भी अधिकार मिल सकेगा इसके अलाबा एक हजार स्टीपी वीडियो भी अपलोड कर सकेगे तो मामला इधर से क्रियतर्स के लिए हो गया कि भाई उन्होंने बड़ी मेहनद से पैसे खर्च करके ब्लू टिक हासल किया है अभी मोदी जी कह रहे है कि ब्लू टिक की कुरबानी दे दो अब मोदी जी की बात अगर वो मानते हैं ब्लू टिक जाएगा और उन्हें जो उस बक्त तक नुकसान होता है वो जेलेंगे लेगिन तिरंगा लगाएंगे तो देश शहित में सब से आगे कहलाएंगे तो परिक्षा तो निश्चित उपर उनकी शुरू हो गई है मुहमत जुबर के इस टूइट के बाद उन्हें भी ट्रोल करने वाले सामने आगे जदिस उपासने नम के ट्विटर उजर है पत्रकार है एक्स एडिटर इंडिया टुड़े लिखते है प्रे प्रोफाइल में उन्हांने इनको कोट करते हुए लिखा he confirms that although you are verified by acts and you are real masters but you are not a देशभखत वाने कहा कि तो आप confirm करते हैं कि आप तो verified है तूटर के द्वारा और आप अपने real master के द्वारा भी verified हैं लेकिन आप देशभखत नहीं है यह आपने confirm कर दिया है तो मुहम्मद जुबहर ने इन्हें जवाब दिया Why have you not changed your DPA? सियाचीन में हमारे जबान लर रहे हैं और तो DPA नहीं चेंज कर सकते और नहीं ने उनको टैग किया है और कहा है कि आप हमसे पूछ रहे हो आपने खुद अभी तक अपनी DPA क्यों नहीं बदली है इसका जबाब देंगे क्या अब सियाचीन में हमारे जबान लर रहे हैं और आप DPA भी नहीं बदल सकते इस तरीके से पिरका टिमपुरें का भी दौर सुरू हो चला है जैसे समय बीटेगा आप खुद देख पाएंगे कि कितने भाजपाई हैं कितने समर्तक हैं जो ब्लू टिक वाले हैं खास करके वो सब अपना टूटर हैंडल बदलते हैं उसमें DP चेंज करते हैं चिरंगे लगाते हैं या नहीं लगाते हैं क्योंकि हम भी अपील करते हैं पुरा देश अपील कर रहा है प्रधानमंत्री मोदी की बात मानिए टूटर में DP बदलिए चिरंगे को लगाईए ताकि आपकी देश भक्ती जो है दुनिया देख सके और मोदी जी भी आपकी देश भक्ती देख का बहुत प्रसंद होंगे फिलाल इस वीडियो में इतना ही आप सभी काम से जुरने के लिए बहुत बहुत धनिवाद है